आप सब का हमारी चैनल श्रीमा धूम रेमेडीज पर स्वागत हैं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यदि नवरात्री के समय आप एक उपाये करते हैं कि जिससे की आचानक धनलाव तो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं और बड़ा ही आसान उपाय है जो आप कर सकते हैं नवरात्री की शिर्वात तीन ऑक्टूबर से है साथ दोगजर चॉब़ेस और समापन बारहं ऑक्टूबर को और आप कोई भी स्पेशल परड़क्ट शिवागो डाट कॉम या उम्जा डाट कॉम से प्राप्त कर सकते हैं बिल्कुल चैन्यून अथंटिक लैब तोकत उत्टर दिशा मतलब नौर्थ दिशा के और मुख करके आपको एक पीला आसन खरिदना उसी आसन पर आपको यह करना है अपने सामने आप नौ दीपक जलाएंगे शुद देसी खीका यह दीपक साधना काल तक जलते रहना चीए बुझना चीए नौ के नौ दीपक कि दीपक के सामने लाल चावर आपको चावर को कलर लेना है कीट ढेशेटी बनाना है पिर उससक्व श्रीआंत्र रखना । श्रीआंत्र जो है आ आप श्रीपरणी का ले सकते हैं अपकी अस्थापित कर सकते हैं आपके उपर तो श्रीयंत्र रखकर श्रीयंत्र को कुम-कुम, फूल, धूप और दीब से पूजन कीजिए उसके बाद एक प्लीट पर स्वास्तिक बनाकर उससे अपने सामने रखकर आपको पूजन करना है आसान है जो भी यह बड़ा असान बता रह और सेज सामगरी को नदी में प्रवाइद कर देना है इस परियोग से आपको आचनक धन लाप के योग बनते चले जाएंगे पर यह करना कितना दिन है? पाँच दिन आपका उसमें जो मंत्र होगा, ओ मंत्र होगा ओम शिम रिम शिम कमले कमलाले प्रसिद्ध प्रसिद्द मिरे अमिशे महा लक्시 में नमा इस मंत्र का जाब आपको करते चले जाना है रोज मतलब वो पाँच दिन जो होंगे कम से कम पाँच माला आपको रोज करना है अब यह जाब है आप रुदराख्श की माला पर भी कर सकते हैं, तो यह आप के उपर नेवर करता है, कि आप किस माला से करते हैं? देखे मैं आपको अंद विस्वास की तरफ नहीं डखेल रहा हूं कि आचानक धना जाएगा यह हो जाएगा आप कोशिश कीजिए बांकि तो फिर उपर वाले के हाथ में मा के हाथ में हैं आप आस्ता के साथ कीजिए फल जरूर मिलेगा आपको तो धन्यवाद आप सब का हमा माले चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपनी कमेंट देशिए ते निवादत